तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले गुरुवार यानी कि 21 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की फिल्म Dunki, जिसने फिलहाल सिनेमाघरों में तहलका मचा रखा है और फिल्म Box Office पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि Shahrukh khan की फिल्म Dunki ने सिनेमाघरों में 19 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म को रिलीज हुए आज सिनेमाघरों में बीसवां दिन चल रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shahrukh khan की फिल्म Dunki अपने पहले उन्नीस दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने बीसवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का बीस दिनों का total world wide box office collection कितना हो जाएगा। तो दोस्तों, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर बात करें फिल्म Dunki की तो ये एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जो कि राजकुमार ईरानी के डायरेक्शन में बनी थी, जिसमें Shahrukh khan, विक्की कौशल, तापसी पन्नू और बोमन ईरानी हमें नजर आए थे। लेकिन दोस्तों, फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है। हिंदुस्तान की जनता ने इस फिल्म को बहुत ज़्यादा पसंद किया है और हिंदुस्तान की जनता के साथ साथ ओवरसीज से भी इस फिल्म ने बहुत अच्छी कमाई की है और यही वजह रही कि फिल्म ने इंडिया के साथ साथ विदेशों से भी बहुत अच्छा कलेक्शन करके ये दिखा दिया कि Shahrukh khan की फिल्म Dunki Box Office पर पूरी तरह से सुपरहिट हुई है और यहां तक कि Shahrukh khan के करियर की तीसरी सबसे बड़ी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म बनी है। सबसे पहले जवान 1160 करोड़ रुपए, उसके बाद आता है Shahrukh khan की फिल्म पठान का नाम जिसने 1050 करोड़ रुपए की कमाई की थी और अब साल 2023 में Dunki ने जो इतिहास रचा है, Shahrukh khan के करियर की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म बनी है, तो ये वाकई काबिल तारीफ है। तो दोस्तों, फिलहाल अगर मैं बात करूं Dunki फिल्म के Box Office Collection की, अभी तक फिल्म की टोटल कितनी कमाई हो चुकी है, तो उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि Dunki फिल्म का जो बजट था वो डेढ़ सौ करोड़ रुपए से भी कम का था और फिल्म को Box Office पर हिट और सुपरहिट होने के लिए बस दो सौ करोड़ रुपए कमाने थे और Dunki फिल्म ने अपने पहले दिन उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए की इंडिया से नेट कमाई की थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था वो अट्ठावन करोड़ रुपए था। लेकिन दोस्तों, फिल्म का दूसरा दिन था बाईस दिसंबर और फिल्म सलार प्रभास की, जिसका फैंस बहुत ज्यादा इंतजार कर रहे थे, सलार सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी थी। और ऐसा नहीं है कि सलार फिल्म ने सिर्फ साउथ भाषा में ही बहुत अच्छा कलेक्शन किया, नॉर्थ इंडिया में भी फिल्म ने कोई कसर नहीं छोड़ी और सलार फिल्म ने हिंदी भाषा में भी बहुत अच्छा कलेक्शन किया। लेकिन बावजूद इसके Shahrukh khan की फिल्म Dunki ने Box Office पर जो परफॉर्म किया सलार के सामने, वो वाकई काबिल तारीफ रहा। फिल्म को चार दिनों का वीकेंड मिला था और चौथे दिन संडे को फिल्म ने तीस करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म का चार दिनों का टोटल Box Office Collection एक सौ पांच करोड़ तिरसठ लाख रुपए इंडिया से नेट हो गया था। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में दो सौ छह करोड़ रुपए कर चुकी थी।
उसके बाद अगर मैं बात करूं फिल्म Dunki के पूरे 10 दिनों के world wide box office collection की, तो 10 दिनों में Dunki फिल्म ने 178 करोड़ 24 लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था वो 361 करोड़ 30 लाख रुपए हो गया था। उसके बाद आता है 18वां दिन, यानी कि फिल्म का तीसरा संडे। तो आपको बताता चलूं मैं कि अपने 18वें दिन तीसरे संडे को फिल्म Dunki ने 4 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई की अपने 18वें दिन। तो आप देखिए ये Shahrukh khan का स्टारडम है, जहां 10-15 दिनों में फिल्में ढेर हो जाती है, वहां Shahrukh khan की फिल्म Dunki अपने 18वें दिन 4 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई कर रही है। तो वाकई ये काबिल तारीफ है। और फिल्म की जो 18 दिनों की टोटल ऑफिशियल कमाई है वो 219 करोड़ 67 लाख रुपए इंडिया से नेट हो चुकी है। जहां दोस्तों 18 दिनों में सिर्फ इंडिया से 219 करोड़ 67 लाख रुपए। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए, ओवरसीज से फिल्म ने कर लिए हैं एक सौ सतासी करोड़ 50 लाख रुपए। और फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड टोटल कमाई है 18 दिनों की ऑफिशियली वो 444 करोड़ 50 लाख रुपए पूरे वर्ल्ड में हो चुकी है, जो कि काबिल तारीफ है। 19वां दिन आता है फिल्म का तीसरा मंडे, फिल्म की कमाई रही 2.5 करोड़ रुपए। और आज 20वां दिन है, यानी कि फिल्म का तीसरा ट्यूसडे, और फिल्म आज 2 करोड़ रुपए की कमाई पूरे इंडिया से नेट कर रही है। फिल्म की 20 दिनों की टोटल कमाई 225 करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में 455 करोड़ रुपए कर रही है और Shahrukh khan की फिल्म Dunki Box Office पर पूरी तरह से सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन दोस्तों आपने अगर फिल्म Dunki देखी है और आपको कैसे लगी थी फिल्म Dunki, दिल से बताना कि फिल्म बढ़िया थी या घटिया।